तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज का ये जो वीडियो है ना, आज का ये क्लास बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार और आउटस्टैंडिंग होने वाला है, क्योंकि यूट्यूब के इतिहास में आज पहली बार हो रहा है कि उर्दू सब्जेक्ट में चैप्टर और उसके राइटर का नाम याद रखने का ट्रिक मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। जी हाँ, आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था ना कि 12th class के उर्दू में जितना भी चैप्टर है उन चैप्टर और उसके राइटर यानी कि मुसन्निफ़ का नाम याद रखने का कोई ट्रिक बता दीजिए। ढेर सारा चैप्टर है, याद रखने में परेशानी होती है। 12th class के उर्दू में ढेर सारे चैप्टर हैं, उन सभी चैप्टर और उसके राइटर का नाम याद रखना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि दिक्कत परेशानी होती है। और कोई भी टीचर देखिए स्टूडेंट लाइफ से होकर ही गुजरता है। मैं भी कभी स्टूडेंट थी और अभी भी हूँ, क्योंकि इंसान हर समय सीखता रहता है। लर्निंग जो है ना, आप बोल सकते हैं जीवन पर्यंत तक चलती रहती है। हम मरते वक्त भी सीख कर ही मरते हैं, ठीक है, मरते वक्त भी सीखते रहते हैं। तो हम समझ सकते हैं कि आप किस तरह की प्रॉब्लम्स और किस तरह की परेशानियों से होकर गुजर रहे होंगे अभी। और मैं जानती हूँ कि चैप्टर और राइटर का नाम याद रखने में आप लोगों को दिक्कत परेशानी होती होगी, तो इसीलिए तो मैं इस पर विचार विमर्श की और एकदम धांसू, एकदम ज़बरदस्त और आउटस्टैंडिंग ट्रिक तैयार की हूँ। मतलब ऐसा ट्रिक आप लोगों को ना ही कभी किसी ने बताया होगा और ना ही आप लोग कहीं सुने होंगे और ना ही यूट्यूब पर आप लोग को कहीं मिलेगा। पहली बार चैप्टर और उसका राइटर का नाम याद रखने का एकदम ज़बरदस्त और एकदम फाड़ू ट्रिक आप लोगों को मैं इस चैनल के माध्यम से बताने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। लेकिन हाँ, स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को याद दिला दूँ कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए, कम से कम पाँच लोगों के पास शेयर कीजिए और जिसके पास आप लोग शेयर कर रहे हैं उनको भी बोलिए कि आप लोग भी पाँच लोगों के पास शेयर ज़रूर करें। इससे होगा ये कि जितने भी स्टूडेंट हैं सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकेंगे और उसके साथ साथ वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा, फटाफट लाइक कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं देखिए आप लोगों का एग्ज़ाम बहुत ही ज़्यादा करीब है, तो एग्ज़ाम के पहले ही मैं ये ट्रिक बता दे रही हूँ आप लोगों को, ताकि चैप्टर और राइटर में कंफ्यूजन ना हो। देखिए ये जो ट्रिक है ये एक कहानी है, ज़्यादा लंबा कहानी नहीं है, ये तीन लाइन का कहानी है। अगर आप लोग इसको कॉपी पर लिखेंगे तो चार लाइन का हो सकता है। तो ये चार लाइन का जो ट्रिक है, कहानी है, इससे आप लोग चैप्टर और राइटर का नाम आसानी से बता सकते हैं। कैसे, अब चलिए मैं आप लोग को पढ़कर, सबसे पहले इस ट्रिक को पढ़कर मैं आप लोग को बताती हूँ। देखिए लिखा है, नज़ीर की कहानी फ़रहत ने सुनाई, ख्वाजा भी मिट्टी लाई, तहकीक करके सुलेमान ने बताई, कमाल हिजरत का मन बाग बाग हो जाए, इंशाइया क्या है वज़ीर आगा ने बताई, तोबा सआदत प्रॉमिस करके बानो ने इब्राहिम से रिज़्क पाई, रिज़्क का मतलब होता है रोज़ी रोटी, आज़ादी के खातिर भूले हुए गीत की याद शफ़ी ने दिलाई। तो ये है आप लोगों का ट्रिक, ये है आप लोगों का कहानी, तीन लाइन का, चार लाइन का आप बोल सकते हैं, चार लाइन का कहानी। और इससे आप लोग आसानी से चैप्टर और राइटर का यानी कि मुसन्निफ़ का नाम बता सकते हैं। अब ट्रिक कहाँ छुपा हुआ है, कहाँ चैप्टर और राइटर का नाम छुपा हुआ है, कहाँ कहाँ है, मैं आप लोगों को बताती हूँ। देखिए स्टार्टिंग में है ना नज़ीर की कहानी, नज़ीर की कहानी से चैप्टर का नाम याद रखिएगा। चैप्टर का नाम है नज़ीर अहमद की कहानी, कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, यानी कि साफ साफ शुरुआत में लिखा हुआ है कि नज़ीर की कहानी, यानी कि इससे आप लोग को याद आ जाएगा कि चैप्टर का नाम है नज़ीर अहमद की कहानी। और नज़ीर अहमद की कहानी नाम के चैप्टर के राइटर, मुसन्निफ़, लेखक कौन है? फ़रहत से याद रखिएगा फ़रहतुल्लाह बेग, यानी कि नज़ीर अहमद की कहानी नाम के चैप्टर के राइटर हैं फ़रहतुल्लाह बेग। ठीक है, तो इतना हो गया नज़ीर की कहानी फ़रहत ने सुनाई। आगे बढ़ते हैं। ख्वाजा भी मिट्टी लाई तहकीक करके सुलेमान ने बताई। तहकीक का मतलब होता है रिसर्च। तो देखिए ख्वाजा बी से याद रखना है ख्वाजा हसन निज़ामी। राइटर का क्या नाम है, लेखक का? ख्वाजा बी से याद रखना है ख्वाजा हसन निज़ामी, यानी कि मुसन्निफ़ राइटर का नाम है ख्वाजा हसन निज़ामी। और ये राइटर लेखक हैं कौन से चैप्टर के? तो देखिए मिट्टी यहाँ पर लिखा हुआ है, मिट्टी से याद रखना है मिट्टी का तेल, यानी कि मिट्टी का तेल नाम के चैप्टर के राइटर हैं ख्वाजा हसन निज़ामी। तो ख्वाजा भी मिट्टी लाई, इतना से याद हो जाएगा। ख्वाजा बी से ख्वाजा हसन निज़ामी राइटर है कौन से चैप्टर के? मिट्टी, यानी कि मिट्टी के तेल नाम के चैप्टर के। उसके बाद से आगे बढ़ते हैं तहकीक। तहकीक का मतलब होता है रिसर्च। तो तहकीक से आप लोगों को चैप्टर का नाम याद रखना है बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक। चैप्टर का क्या नाम है? बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक। तो तहकीक आ रहा है ना, तो तहकीक से आप लोग को याद रखना है चैप्टर का नाम। तो बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक नाम के चैप्टर के राइटर कौन है? तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सुलेमान, यानी कि सैयद सुलेमान नदवी। बाज़ पुराने लफ्ज़ों की तहकीक नाम के चैप्टर के मुसन्निफ़ राइटर है सैयद सुलेमान नदवी। सुलेमान से याद रखना है सैयद सुलेमान नदवी। ठीक है, देखिए जितना भी मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, वो सब चैप्टर और राइटर का नाम है। तो तहकीक करके सुलेमान ने बताई, यहाँ तक हो गया। आगे बढ़ते हैं। कमाल हिजरत का, कमाल से याद रखना है जमाल। कमाल से क्या याद रखना है? जमाल, यानी कि अहमद जमाल पाशा राइटर है, मुसन्निफ़ है। कौन से चैप्टर के? तो देखिए आगे लिखा हुआ है ना हिजरत, चैप्टर का नाम ही है हिजरत, यानी कि हिजरत नाम के चैप्टर के राइटर है अहमद जमाल पाशा। कितना आसानी से आगे बढ़ते हैं। कमाल हिजरत का मन बाग बाग हो जाए। देखिए मन, मन से याद रखना है मीर अमन। मन से क्या याद रखना है? मीर अमन। मीर अमन दहलवी राइटर हैं, लेखक हैं। कौन से चैप्टर के? तो देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, बाग बाग। बाग बाग से याद रखना है बागो बहार, यानी कि मीर अमन दहलवी मुसन्निफ़ है, लेखक है बागो बहार नाम के चैप्टर के। आई थिंक आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो कमाल हिजरत का मन बाग बाग हो जाए, इंशाइया क्या है? देखिए इंशाइया क्या है, ये पूरा चैप्टर का ही नाम है। इंशाइया क्या है, ये आप लोग के चैप्टर का नाम है। तो इंशाइया क्या है, ये जो चैप्टर है इसके राइटर है वज़ीर आगा, डायरेक्ट लिख दिया गया है। इंशाइया क्या है नाम के चैप्टर के राइटर कौन है? वज़ीर आगा। तो इंशाइया क्या है वज़ीर आगा ने बताई, इसे तो साफ साफ समझ में आ जा रहा है। आगे बढ़ते हैं। तोबा सआदत प्रॉमिस करके बानो ने इब्राहिम से रिज़्क पाई, इसमें कैसे छुपा हुआ है चैप्टर राइटर का नाम, मैं आप लोगों को बताती हूँ। देखिए तोबा से याद रखना है टोबा टेक सिंह। तोबा से क्या याद रखना है? टोबा टेक सिंह चैप्टर का नाम है। और टोबा टेक सिंह नाम के चैप्टर के राइटर हैं सआदत हसन मंटू। देखिए यहाँ पर लिखा है ना सआदत, तो सआदत से याद रखना है सआदत हसन मंटू, यानी कि टोबा टेक सिंह नाम के चैप्टर के राइटर हैं सआदत हसन मंटू। तो तोबा से टोबा टेक सिंह और सआदत से सआदत हसन मंटू याद हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। प्रॉमिस नाम का आप लोगों को चैप्टर ही है, प्रॉमिस नाम के चैप्टर के राइटर कौन है? तो देखिए प्रॉमिस करके बानो ने, बानो से याद रखना है जिलानी बानो, यानी कि प्रॉमिस नाम का जो चैप्टर है कहानी, इस चैप्टर के राइटर हैं बानो, यानी कि जिलानी बानो। बानो से क्या याद रखना है? जिलानी बानो। तो प्रॉमिस नाम के चैप्टर के राइटर हो गई, मुसन्निफ़ हो गई जिलानी बानो। तो प्रॉमिस करके बानो ने इब्राहिम से रिज़्क पाई। इब्राहिम से याद रखना है इब्राहिम सक्का। चैप्टर का क्या नाम है? इब्राहिम सक्का। तो इब्राहिम सक्का नाम के चैप्टर के राइटर कौन है? तो देखिए रिज़्क यहाँ पर लिखा है ना, तो रिज़्क से याद रखना है रज़्ज़ाक, यानी कि सलाम बिन रज़्ज़ाक। तो इब्राहिम सक्का नाम के चैप्टर के राइटर हो गए सलाम बिन रज़्ज़ाक। ठीक है, तो तोबा सादत प्रॉमिस करके बानो ने इब्राहिम से रिज़्क पाई, यहाँ तक हो गया। आगे बढ़ते हैं, आज़ादी के खातिर। तो देखिए आज़ादी से आप लोग को याद रखना है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। उनके नाम में आज़ादी टाइप आज़ाद आ रहा है ना, तो आज़ादी से आप लोग को याद रखना है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। लेखक है, राइटर है, मुसन्निफ़ है। कौन से चैप्टर के? तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है खातिर। खातिर से याद रखना है गुबार खातिर। गुबार खातिर नाम के चैप्टर के राइटर कौन हो गए? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। तो इस तरह आप लोग को याद रखना है। आगे देखिए आज़ादी के खातिर भूले हुए गीत। भूले हुए गीत से आप लोग को याद आ रहा होगा कौन सा चैप्टर है ये। भूले हुए गीत से आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि हाँ चैप्टर का नाम है भूले बिसरे गीत। जी हाँ, भूले हुए गीत से आप लोग को याद रखना है, चैप्टर का नाम है भूले बिसरे गीत। तो भूले बिसरे गीत नाम के चैप्टर के राइटर कौन हो गए? तो देखिए यहाँ पर भूले हुए गीत की याद शफ़ी ने दिलाई, तो शफ़ी से याद रखना है, राइटर का नाम है शफ़ी जावेद। यानी कि भूले बिसरे गीत नाम के चैप्टर के राइटर लेखक कौन हो गए? शफ़ी जावेद। शफ़ी से शफ़ी जावेद, इनका तो नाम ही है। तो आज़ादी के खातिर भूले हुए गीत की याद शफ़ी ने दिलाई, तो शफ़ी से शफ़ी जावेद राइटर है कौन से चैप्टर के? तो भूले हुए बिसरे गीत, भूले बिसरे गीत के। तो ये था आप लोगों का ट्रिक। एक बार फिर से मैं आप लोग को पढ़कर बता दे रही हूँ। नज़ीर की कहानी फ़रहत ने सुनाई, यहाँ से लेकर यहाँ तक याद कर लेंगे बस टेंशन ख़त्म। नज़ीर की कहानी फ़रहत ने सुनाई, ख्वाजा भी मिट्टी लाई तहकीक करके सुलेमान ने बताई, कमाल हिजरत का मन बाग बाग हो जाए इंशाइया क्या है वज़ीर आगा ने बताई, तोबा सादत प्रॉमिस करके बानो ने इब्राहिम से रिज़्क पाई, आज़ादी के खातिर भूले हुए गीत की याद शफ़ी ने दिलाई। बस इतना ही, चार लाइन का ये कहानी है और आप चैप्टर और राइटर का नाम आसानी से बता सकते हैं। कहाँ कहाँ चैप्टर और राइटर का नाम छुपा हुआ है मैं आप लोगों को बता ही दी। और हाँ, यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि ये सिर्फ हिस्सा नस्र का, हिस्सा नस्र में जितना भी आप लोगों को चैप्टर है ना, चैप्टर 11 है, ग्यारह चैप्टर है आप लोगों का हिस्सा नस्र में। हिस्सा नस्र में ग्यारह चैप्टर है। अभी आप लोगों का हिस्सा शायरी और मज़ीद मुताले दोनों को मिलाकर अभी उनतीस चैप्टर बचा हुआ है। देखिए आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में टोटल चालीस चैप्टर है, चालीस में से ग्यारह चैप्टर का और उसका राइटर का नाम याद करने का ये तो ट्रिक मैं बता दी, लेकिन अभी बचा हुआ है उनतीस चैप्टर जो कि हिस्सा शायरी में है। ठीक है, तो हिस्सा नस्र का तो कंप्लीट हो गया। अभी हिस्सा शायरी में जो उनतीस चैप्टर है, अगर आप लोग चाहते हैं कि उसका भी ट्रिक आना चाहिए तो कमेंट में ज़रूर लिख कर बताएँ कि इसका नेक्स्ट वीडियो आना चाहिए। उनतीस चैप्टर का और उसके राइटर का नाम याद रखने का ट्रिक मैं लेकर आऊँ कि नहीं, कमेंट में ज़रूर यस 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 लिख कर बताएं। ठीक है, और ये भी बताएं कि कैसा लगा आज का ये ट्रिक। तो I think आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट।
तो चलिए इसी के साथ मैं आप लोगों से विदा लेती हूँ। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दे, शेयर कर दे चारों तरफ, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।